Hello everyone, welcome to JCC English. तो आज हम देखेंगे चैप्टर, नेक्स्ट चैप्टर है जिसका नाम है animals poem. Animals poem को हम समझेंगे, एक्सप्लेनेशन, व्याख्या। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए कह रहा कि the poet tells us that he feels more at home with animals than humans, whom he find complicated and false. कह रहा कि पोएट कहते हैं कि, कवि जो कह रहे हैं हमसे कहते हैं कि ही फील्स मोर, वह अधिक महसूस करते हैं एट होम घर पे, विथ Animals मतलब जानवरों के साथ वह जो है अधिक महसूस करते हैं, देन ह्यूमन मतलब आदमी की तुलना में वह जानवरों के साथ घूम में घर में जो है अधिक महसूस करते हैं। ठीक है, होम जिनको ही फाउंड जिनको वह पाते हैं, कॉम्प्लिकेटेड मतलब जटिल और फॉल्स मतलब झूठा, जिनको वह अधिक झूठा और कॉम्प्लिकेटेड मतलब जटिल पाते हैं। ठीक है, तो इस पोएम में जानवर जो है Animals के बारे में बात कर रहे हैं कि Animals जो है और जानवरों में तुलना करना है कि दोनों में क्या अंतर होता है या क्या करते हैं दोनों। तो चलिए लाइन बाय लाइन हम पोएम को स्टार्ट करते हैं। चलिए शुरू करते हैं पोएम। तो सबसे पहले हम इसके स्टेंजा को के पहले स्टेंजा के मीनिंग को देख लें ताकि हमें समझने में आसानी हो। टर्न मतलब होता है घूमना या मुड़ना या परिवर्तन लाना, लिमिस रहना, प्लेसिड मतलब शांत, सेल्फ कंटेंट मतलब संयमी, लॉन्ग मिस लंबे समय तक। तो चलिए पहला स्टेंजा हम देखते हैं। कर I think I could turn and live with animals, they are so placid and self contained, I stand and look at them long and long. तो कभी कहते हैं कि आई थिंक मतलब मुझे लगता है, आई कुड टर्न मतलब मैं मुड़ूं या मैं परिवर्तन लाऊं, और लिव विथ Animals और जानवरों के साथ रहूं। मतलब कभी कहते हैं कि <clears throat> मुझे लगता है कि मैं अब परिवर्तन लाऊं और मैं जानवरों के साथ रहूं, क्योंकि दे आर मतलब वे यानी जानवर, आर सो प्लेसिड वे बहुत ही शांत और सेल्फ कंटेंट मतलब संयमी होते हैं, क्योंकि जानवर जो है बहुत ही शांत और संयमी होते हैं। आई स्टैंड मैं खड़ा होता हूँ या कभी जो है खड़े होकर, लुक एट देम उन्हें देखते रहते हैं, लॉन्ग एंड लॉन्ग मतलब लंबे लंबे समय तक। कभी जो है खड़े होकर उन्हें यानी उन जानवरों को लंबे समय तक देखते रहते हैं। तो आई होप कि क्लियर हुआ होगा। चलिए हम अगले स्टेंजा की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए कह रहा कि स्वेट, स्वेट मतलब परेशान होना, वाइन मिस कराहना या रोना, कंडीशन मतलब हालत, लाई अवेक मतलब जागते हुए पड़े रहना, सिंस मतलब होता है पाप, सिक मतलब उबाना, डिस्कसिंग मतलब विचार विमर्श करना। तो चलिए स्टेंजा नंबर टू को हम देखते हैं। अब कह रहा they do not sweat and whine about their condition, they do not lie awake in the dark and weep for their sins, They do not make me sick discussing their duty to God. अब कवि जो है इसमें बता रहे हैं कि जो जानवर हैं वो क्या नहीं करते हैं जो मनुष्य करते हैं, ठीक है। तो यहाँ दे जो है वह Animals हैं, ठीक है, जानवर। तो कभी कहते हैं कि जो पशु हैं या जानवर हैं, डू नॉट स्वेट, स्वेट मतलब परेशान होना, वे जो है परेशान नहीं होते हैं और वाइन मतलब कराहते नहीं हैं, रोते नहीं हैं, अबाउट देयर कंडीशन, अपने हालत पे। मतलब कभी कहता है कि जो पशु हैं वह मनुष्यों से अच्छा जीवन जीते हैं, वे कभी अपने हालत पे, ठीक है, अपने हालत पे रोते नहीं हैं और उस पर चिंतित नहीं होते हैं, ठीक है, अपने हालत पे वह रोते नहीं हैं, बिलख बिलख के रोना या उस पर चिंतित होना, ऐसा मनुष्य करते हैं, ठीक है। अगले लाइन में कहना कि they do not lie awake, they do not means वे नहीं, लाई अवेक मतलब जागते हुए लेटते हैं, ठीक है, मतलब ये अंधेरे में, इन द डार्क यानी अंधेरे में जागते हुए लेटते नहीं हैं, और वी मतलब रोते नहीं हैं, फॉर देयर सिंस मतलब अपने पापों पे, अपने पापों के लिए, मतलब वे जो है अंधेरे में जागते हुए पड़े नहीं रहते हैं और अपने पापों के लिए रोते नहीं हैं। मतलब जैसे मान लीजिए मनुष्य से गलती होती है, पाप होती है, तो ऐसा होता है कि उन्हें रात भर नींद नहीं आती है, तो ऐसा जानवरों में नहीं होता कि वे अंधेरे में रात में जागते हुए रहते हैं और अपने पापों पे बैठकर रोते हों। और क्या, they do not make me sick, और वे क्या नहीं करते हैं, जानवर जो है मुझे सिक मतलब उबाते नहीं हैं, मुझे परेशान नहीं करते हैं। डिस्कसिंग मतलब विचार विमर्श करके, देयर ड्यूटी मतलब अपने कर्तव्यों का, टू गॉड यानी भगवान, मतलब वे जो है भगवान के प्रति हमारा क्या कर्तव्य है इसके बारे में विचार विमर्श करके मुझे उबाते नहीं हैं। मतलब जैसे मनुष्य होते हैं दूसरों को समझाते हैं कि हमें ऐसा करना चाहिए ऐसा, ऐसा जानवर नहीं करते हैं, वह भगवान के प्रति हमारे कर्तव्यों के, को के बारे में विचार विमर्श कर मुझे या आ, हमें जो है उबाते नहीं हैं। तो आई होप क्लियर हुआ होगा। तो चलिए अगले स्टेंजा को देखते हैं। स्टेंजा नंबर थ्री का डिससेटिस्फाइड मतलब असंतुष्ट, डिमेंटेड मतलब पागल, मेनिया मतलब पागलपन, ओनिंग मतलब स्वामी बनना, नील मीन्स घुटने टेकना, रिस्पेक्टेबल मतलब आदरणीय। तो चलिए तीसरा स्टेंजा हम देखते हैं। Not one is dissatisfied, not one is demanded with the mania of owning things, not one kneels to another, nor his kind that lived thousands of year ago, not one is respectable or happy over the whole earth. अब फिर वो कह रहा कि नॉट वन मतलब कोई नहीं, मतलब यहाँ जानवरों की बात हो रहा है। नॉट वन इज डिससेटिस्फाइड मतलब कोई भी असंतुष्ट नहीं होता है, मतलब अपने जीवन से कोई असंतुष्ट नहीं होता है। नॉट वन इज डिमांडेड और कोई पागल नहीं होता है, विथ द मेनिया मतलब उस पागलपन की तरफ, ऑफ ओनिंग मतलब स्वामी बनाना, थिंग्स मतलब चीज़ों का, मतलब कोई जो है अपने जीवन से असंतुष्ट नहीं होता है और कोई भी जो है चीज़ों को अपनाने के लिए उस पागलपन तक पागल नहीं होता है। मतलब जैसे मनुष्य होते हैं कि कोई चीज़ उन्हें अच्छी लगती है तो उसके पीछे वह पागल हो जाते हैं या उसको पागलपन की तरह हासिल करना चाहते हैं, तो ऐसा जानवरों में नहीं होता। वही कह रहा कि कोई अपने जीवन से असंतुष्ट नहीं होता है और कोई भी चीज़ों को अपनाने के लिए, स्वामी बनने के लिए उस जो है पागलपन तक पागल नहीं होता है। ठीक है, नॉट वन नील्स मतलब होता है घुटने टेकना, और कोई जानवर जो है घुटने नहीं टेकता है टू अनदर मतलब दूसरे के प्रति, मतलब कोई जानवर जो है दूसरों के सामने घुटने नहीं टेकता है। नॉर और नहीं टू हिज काइंड, नहीं उसके प्रकार के, that lived thousands of years ago, जो हजारों वर्ष पहले उस प्रकार के जानवर रहते थे वो भी ऐसा नहीं करते थे। ठीक है, करा कोई दूसरों के सामने घुटने नहीं टेकता है और नहीं उसके प्रकार के जानवर जो हजारों वर्ष पहले रहा करते थे। और आगे करा कि नॉट वन इज रिस्पेक्टेबल, और कोई भी जानवर आदरणीय नहीं है। मतलब इसमें क्या होता है कि जैसे मनुष्यों में कोई ऊंचे ऊंचे पद पे है तो वह सम्मान सम्मानित व्यक्ति कहलाते हैं, या कोई मध्यवर्गीय है या कोई बहुत बड़ा आदमी है तो उनमें मतभेद होता है। तो वही कहना जानवरों में ऐसा कुछ नहीं है कि कोई भी जानवर रिस्पेक्टेबल नहीं है, मतलब कोई आदरणीय नहीं है कि इसका सम्मान किया जाए। आर अनहैप्पी या दुखी नहीं है। ओवर द होल अर्थ मतलब पूरे पृथ्वी पे, पूरे संसार में या पूरे पृथ्वी पे कोई भी जानवर दुखी या आदरणीय नहीं है, अर्थात सभी जानवर एक समान हैं, एक जैसे हैं, उनमें कोई भेदभाव नहीं है। तो चलिए अगला स्टेंजा हम देखते हैं, स्टेंजा नंबर फोर और लास्ट। टोकन्स मतलब उपहार, गुण क्वालिटी, इवेंट्स मतलब होता है दिखाना, प्लेनली मतलब स्पष्टता, पोजीशन मतलब होता है अधिकार में, नेग्लिजेंटली मतलब होता है लापरवाही से, और ड्रॉप मीन्स गिरा देना। तो चलिए स्टेंजा नंबर फोर हम देखते हैं। करा so they show their relation to me and I accept them, they bring me tokens of myself, they evince them plainly in their possession. अब कह रहा कि इसलिए, सो इसलिए दे मीन्स वे मनुष्य जो है, ठीक है, सो देयर रिलेशन अपने संबंधों को प्रदर्शित करते हैं, दिखाते हैं, ठीक है, अपने प्रेम को दिखाते हैं, टू मतलब मुझसे यानी मनुष्यों से, ठीक है, मतलब वे जो है अपने प्रेम को, अपने संबंध को प्रदर्शित करते हैं, टू मी मतलब मुझसे यानी मनुष्य से, एंड आई एक्सेप्ट देम और मैं उन्हें स्वीकार करता हूँ, और वही मनुष्य जो है उसे स्वीकार कर लेते हैं, मतलब जानवरों के प्रेम को मनुष्य जो है स्वीकारते हैं। तो कवि से कहा they bring me tokens of myself, करा दे ब्रिंग मतलब वह लाते हैं, टू ब्रिंग मी मुझे दिखाते हैं या लाते हैं, टोकन्स मतलब उपहार या गुण क्वालिटी लाते हैं, ऑफ माई सेल्फ मतलब स्वयं। करा पशु जो है स्वयं जो है मनुष्यों के प्रति जो है उपहार या एक जो है उपहार या गुण लाते हैं। और क्या दे एविनिस वे दिखाते हैं, दे मिस उन्हें, प्लेनली मतलब स्पष्ट रूप से, इन देयर पोजीशन मतलब अपने अधिकार में। मतलब कभी कहता है कि पशु जो है साधारण रूप से अपने गुण को उसमें दिखाते हैं, स्पष्ट रूप से अपने गुण को उसमें दिखाते हैं, अपनी क्वालिटी को उसमें दिखाते हैं, ठीक है। फिर कहना I wonder where they get those tokens, did I pass that way huge times ago and negligently drop them. तो कभी कह रहे हैं कि कभी को लगता है कि आई वंडर मुझे आश्चर्य है, ठीक है, कह रहा कि उन्हें बहुत ही आश्चर्य हो रहा है कि वेयर कहाँ से दे गेट दोज टोकन्स, कहाँ से वह उन्हें या टोकन्स या उपहार या गुण मिले हैं। मतलब कभी जो है आश्चर्यपूर्वक सोचता है कि उन्हें इन जानवरों को ये क्वालिटी ये गुण जो है उपहार कहाँ से मिले हैं। और आगे वह सोचते हैं कि did I pass that way huge times ago, तो कह रहा कि क्या आई मतलब मैं यानी मनुष्य जो है पास मतलब गुजर रहे थे, वे मतलब रास्ते से, ह्यूज टाइम्स अगो मतलब बहुत समय पहले या बहुत समय पहले जब हम वहाँ से या मनुष्य जो है वहाँ से गुजर रहे हों और नेग्लिजेंटली मतलब लापरवाही से ड्रॉप दे मतलब उन्हें गिरा दिया हो। मतलब जो क्वालिटी मनुष्य के अंदर थी, ठीक है, जो जानवरों में आ गई है एक अच्छी क्वालिटी प्रेम की, वही कह रहा कि कभी को लगता है कि ये टोकन्स ये गुण उपहार जो है उन जानवरों के पास कहाँ से मिले हैं। क्या हमने जो है, क्या मनुष्य ने बहुत समय पहले किसी कहीं से गुजरा हो, कहीं से गया हो और लापरवाही से इस गुण को जो है मानवता के गुण को खो दिया हो, ठीक है। इसका मतलब कभी कहना चाहते हैं कि मनुष्य जो है अपने मानवता के गुण को खो दिए हैं, परंतु पशुओं में वो गुण अभी भी हैं, मतलब वो गुण पशुओं में हैं। तो ये चीज़ कभी जो है बताना चाह रहे थे, वाल्ट व्हिटमैन के द्वारा लिखा गया, वाल्ट व्हिटमैन के द्वारा लिखा गया है और ये लिया गया है कहाँ से, song of myself in leaves of grass, इस इससे जो है इस बुक से लिया गया है, वाल्ट व्हिटमैन के द्वारा लिखा गया। ये पोएम बहुत अच्छी पोएम थी। आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आप आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यूपी बोर्ड के सारे सिलेबस यहाँ पे आपको मिलेगा। Thanks, thanks for watching.